एक राइटर एक वैंपायर लेटकी की प्यार में पढ़ता है पर प्रॉल्म तब आए जब इस वैंपायर लेटकी की सिस्टर इसी राइटर को रिजाने की कोशिश करती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको तो किस ओप दे डैम ये हॉलवर वैंपायर स्टोरी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर देजेगा अब बिना किस दरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और एक बड़े से घर में हम हमारी में कैरेक्टर जौना को देख सकते हैं वो आज रात एक रोमेंटिक मूवी देख रही थी उसे बहुत ही अकेला महसुस होता है सुबा होने बर घर में बलड पड़ा हुआ था उसकी मेड वहाँ पर आई जो इसे पोश लेती है इसके बाद अगले देन वो फिर से मूवी लेने के लिए एक स्टोर में कई यही पर उसकी नजर पाउलो से मिली जो हमारा और एक में क्यारिक्टर है पाउलो को भी जोना बहुत अच्छी लगी थी बाहर बारिश आ रही थी तो जोना घर जाने के लिए ज़रा वेट करती है दो भी पाउलो ने उसे अप्रोश किया उसे ड्रिंग के लिए बुशता है यह दोनों ड्रिंग के लिए आए और एक दुसरे वो जानने लग गए पाउलो एक्च्छल में एक स्क्रीन राइटर है वो अच्छे से राइट कर पाए इसलिए एक डिस्टिंग टाउन में वो आया हुआ है जोना कहती है कि मैं पोईटरी ट्रांसलेट करने का काम करती हूँ उसे एक रियर स्किन कंडिशन है जिस वज़े से वो सनलाइट में बाहर जा नहीं सकती उसे दिन बार घर में ही काम करना पड़ता है यह दोनों फे जोना के घर वे आकर टीवी देख रहे थे थोड़ी दिर में पाउलो जोना को किस करने लग गया जोना ने रियलाइस किया कि बहुत बड़ी गल्दी होगी उसने उसे रोक लिया जाने के लिए कहा पाउलो गयता है मैं तुम्हें फिर से कॉल करूँगा ज्वाना को पावलो को इस तरीक से जाने देना पड़ा तो इसके लिए बहुत रोती है अगली दिन पावलो ने ज्वाना के घर पर कॉल किया जो मेड ने उठाय हुआ था पावलो ने ज्वाना के लिए मैसेज दिया कि आज रात वो एक बार में उसका वेट करेगा उसने बहुत देर तक उसकी वेट की पर वो आई ही नहीं डायरेक्ली विर उसके घर पर वो भोच जाता है ज्वाना दोर पर चेन लगा करें दोर थोड़ा सा एक खोलती है उसे अब भी अंदर आने नहीं दे रही थी पाउलो कहता है तुम्हें जो भी बिमारी है हम सारा कुछ फिगर आउट कर सकते हैं प्लीज मुझे अंदर आने दो ज्वाना उसे अंदर नहीं आने दे रही थी ये बाहर से उससे किस करने लगता है किस करते करते पाउलो का लिप पर उसने पाइट कर दिया यह बहुत दिंजरस बाइट था और जौना ने पाउलो को घर जाने के लिए कहा अगली दिन सूपर शॉप में दोनों फिर से एक दूसरे को देखते है जौना यहाँ से चली गी अगली रात उससे घर पर पहुँच गया था आज राज जौना ने उससे अंदर आने दिया और जौना को फिगर आउट कर नहीं पा रहा था जौना ने कहा मेरे पास आओ उसने उससे अपने दिल पर हाथ रगने के लिए कहा गयती है कि मुझे हार्ट ही नहीं है जब excited होई तो उसके दाद निकल आए थे उसके आखों का color भी बदल गया था पावलो को finally believe हुआ पर फिर भी वो नहीं डरता जवाना के कव सगिराव निकाल देता है इसके बाद वो उसके साथ intimate होने लग गया तो भी जवाना पावलो को काट लेती है सुबा होने पावलो ने को उसका blood test करने की urge नहीं होती वो किसी भी human को hurt नहीं करती सिफ एनिमल के blood पर ही जीती है जवाना ने पावलो से कहा कि हम कभी भी age नहीं होंगे अगर हमें चोड भी आई तो जल्दी से heal हो जाते है हम हमेशा के लिए एक साथ रह सकते है जवाना पावलो को hunt वेगरा करना स पावलो को मिमी से बात करकर उसे जान कर लगता है कि यह नॉर्मल है पर जाना उसे कहती है कि वो crazy है तो इन बाद में पता चलेगा अगले दिन जब जाना और मिमी बात कर रहे थे तो मिमी ने कहा क्या तुम अकेली पड़ गई थी क्या इसलिए तुमने पावलो को turn किया तुमने कहा कि तुम उसे प्यार करती हो पर अगर सशूश में करती तो उसे इस तरीके से turn न कर गया उसे पता था कि जौना को इस घर में रहना अच्छा नहीं लग रहा उसे कहता है मेरे पास थोड़ी से पैसे है एक जगा पर जाकर एक अच्छा सा घर हम बाय कर सकते हैं एक नहीं स्टार्ट कर सकते हैं जौना को भी आइडिया बहुत अच्छा लगा और इनका प्ल कर सकते हो क्या तुम्हें कुछ mentally problem है मुझे तुम self destructive लगते हो जो उसके लिए बहुत ही attractive है वो यहाँ अपर उसके साथ threat कर रही थी पाउलो से भाड में जाने के लिए कहता है इसके बाद एक रात यह actress के पास एक party में आये हुए थे यहाँ अब अजवाना पाउलो को सब लो करता है एक्रेस कहती है कि मेरे पास synthetic blood है government हमें supply कर सकती है अब तक किसी भी human को पता नहीं है अगर पता चला तो इन्हें मार डालेंगे इस वज़े से government से कुछ भी बात नहीं कर सकते मीमी इस party से जल्दी घर चली गी वो दो लोगों के साथ जाकर घर में intimate हो रही थी जो जब कायब हो गए तो जोना मीमी पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए वो उससे confront करती है कहती कि वो गए कहा मीमी कहती कि वो hospital में होंगे जोना उस पर चीट रही थी तो मीमी ने डारेकली उसका गला पकड़ लिया कहती है मेरे life से दूर रहो मैं जल्दी यहां से चली ज जुचता है एक्च्वल में bartender पावलो को लाइक कर दी थी इस वज़े से उसे पता था कि पावलो अब जोना के साथ relationship में है यह एजन जोना के घर पर पहुचा वो बहुत ही इंपरेस्ट हो जुका था पावलो से गहता है कि अब मैंने राइटिंग भी स्टार्ट कर दी है एजन ने जब यह पेजस पड़े तो बहुत ही इंपरेस्ट हुआ यह डिनर पर जोना से गहता है तुम्हारी वज़े से पावलो में बहुत सारा change आया है पहले वो किसे से जादा बात नहीं करता था बहुत ही अज़िब सी books लिखता था अब इस बार उसने बहुत अच्छ ज़ना ज़ना को आता है सुबा होने पर वो एजन्ट का रूम देखने के लिए तब उसे पता चला कि सपना नहीं था एक्च्छल में उसने एजन्ट को मारा था वो राज में अपनी अर्जेस को कंट्रोल नहीं कर पाई थी वो यह सारी जगा साफ फिकरा करकर इसे कंट्रो को कॉल किया वो गया थी कि मीमी किसी को भी टर्न कर रही है वो बहुत ही रेकलेस है हम उसे इस टाउन में नहीं रहने थे सकते है एक्ट्रेस ने कहा यह थोड़े दिनों में मेरा प्ले है वो देखकर यहां से चली जाएगी थोड़ी दिनों की तो बात है यह सारी बात यहा की बहुत ही excited थी यह मीमी ने देख लिया उसे कहती है मैं उस actress की friend हूँ तु मेरे साथ उसके घर पर चल सकती हो आज कल जो आना मीमी को लेकर बहुत ही वरीड थी पावल उसे कहता है कि जादा वरी मत करो जब वो shower ले रहा था तो अचानक से पीछे से मीमी उसके पास आ गए उसे कीस करने लगती है उसके साथ वो intimate हो गई जादे जादे उससे कहती है अगर तु मुझे चाहते नहीं तो मेरे साथ intimate नहीं होते है इसमें गल्दी तुम्हारी भी है यह जो आना से revenge लेने का मीमी का plan था जिसके बाद नेक सीन में teenager को लेकर मीमी actress के घर पर आके उन दोन उसको इस teenager को देखकर control करना बहुत ही hard था मीमी कहती कि मैं उसे लेकर जाती हूँ मीमी ने teenager को जाने से पहले पानी दिया पर एक लास टुटा हुआ था इस वज़े से teenager injured होके बलर देखकर अब actress अपने आप पर control नहीं कर पाई वो इस teenager को मार डाल दिया इसके बाद मीमी न अफ़सा लिया और अब उससे पैसे लेकर वो घर बाय करेगी ने इसटे पाउलो और जवाना ये दोनों अलग सिटी में जाकर अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट करने वाले थे पर अब पाउलो को बहुत ही गिल्टी महसुस हो रहा था मीमी और उसके बीज में जो भी इसलिए एक दूसरे को उनने माफ कर दिया था अब मॉर्निंग में जब मीमी घर आ रही थी तब अचानक से उसके गाड़ी के सामने डियर आ गया इस वज़े से उसका कंट्रोल चला जाता है गाड़ी एक पेर से टक रहा है और वो बहुत जादा इंजोर हो गई थी अगर वो पूरी तरीके से सुबा होने से पहले घर पर नहीं बोची तो उसकी स्कीन बर्न करने लगेगी पर अपनी चोटों की वज़े से उसकी स्कीन बर बर्न आने लगके थे हैं वो क्रॉल करते करते खर आने की कोशिश करती हैं पर रस्ते में उसे उनकी मेड मिली मेड में बज़वाना ये अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट करने के लिए एक अलग सी सिटी में चले गए ये जैसे भी है वैसे ही इन दोनों ने एक दूसरे को एकसेप्ट कर लिया है इसे के साथ ये मूवी एंड हो जाती